जनपत मुरदाबाद के थाना नाकफणी छेतर में आग के चपेट में आने से दमपत्ती जुलस गए घर में लगी आग को देख कर परीजनों में हलकम मच गया और आनन फानन में परीजनों द्वारा दमपत्ती को जिलस पताल में भरती कराया गया नागफनी के कहरों वाले मंदिर में प्रदीप कुमार रहता है जो डेंटल कॉलिज में कार्य करता है प्रदीप बुद्वार की रात लाइट चले जाने पर मुंबत्ती जला रहा था जबकि थोड़ी देर पहले ही उसने सैनिटाइजर का प्रियोग किया था अचानक मुंबत्ती प्रदीप के हाथों पर गिर गई और प्रदीप के कपड़ों में आग लग गई प्रदीप की चीख फुकार सुनकर घर में पत्नी प्रभा निकल कर आई और पती प्रदीप को आग की लप्टों से बचाने लगी पती को बचाते बचाते पत्नी प्रभाद देवी के हाद भी जल गए दमपत्ती को उप्चार के लिए जिलस पताल में भरती कराया गया है जहां पर उनका इलाज चल रहा है जानकारी देते हुए पत्नी प्रभाद ने बताया झाल झाल